सदार्टी एक त्यार जो खात्मों करे डिक्टेटर्स जो रस्तों रोके चड़े हो हाने मार्शल्ला लगाएं सोलो ना है अगुरे सदर्फ खांगर में जलसे के खिताब करने चायो तो हूबर करें जी आड़ो मजबूरा है बाहर नथ हो वनी सगे पाकिस्तान के सिंदर ठायो हो सिंदी बचाएंडी वदिक तफसिल लती वसीरिट मुश्ताक लगारी आई मेहर महर जी रिपोर्ट में तुझे देखा तो जाना तेरी जुर्ट को माना सब करते तुझे सलाम है एक नहीं लगवारी आसिप अली जर्दारी आसिप खांगर में जलसे के खिताब का निया गुने सदर आसपली जर्दारी जो चौन हो ता अज जे दोर में मार्शल ला लगायन सो लो कमना है कोई भी अगर मैं छोड़ देता पारलिमेंट के पावर्स तो कोई भी आके वो पावर्स योजवप करके दुबारा डिक्टेटर बन सकता था अब डिक्टेटर बनने के लिए उसको मार्शल लगाना पड़ेगा और मार्शल लगाना आज की सदी में इतना असान नहीं है सब पांजी स्यासत कंथा असान जी पांजी स्यासत आई फ्लासा पे आई असान जी स्यासत शहीद जुल्फकारली भुटो और शहीद मोतर मां बेनजीर भुटो वारी आई पाकिस्तान को नुक्सान हुआ 5-10 बिलियन डॉलर का नुक्सान हुआ जो हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं पाकिस्तान इस वक्त एकनामिकली कमजोर हो रहा है हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं मगर चूँके बाद मुझ से आती है चूँके बाद हमारे तरफ से आती है तो उनके दिल में यह सोच होती ही कि शायद इनका को इसमें फाइदा है आस्पली जर्दार ये चुड़ों तो आप सोस आई तो फलस्तीन उन लाएं आड़ों कुछ उमनाई थी रहों जे को थी अनकुर जे हां वरकरन मतां मजबूर आयां बाहर न तो वनी सखां हुनों चुरों सिंध में सबनी के चूंट बढ़न लाएं भली कार चाउं था थोगी एक दूसर में कॉंपोटेशन होगा तो ही जाके बेस्ट रिजल्ट सामने आएगा अगुने सदर जो चुड़ों हो तो शहीद राणिया जी शहादत वक्त बचयो तब पाकिस्तान खपे असा सदाई आवामजी खिद्मत कई आई हमने बीबी साहबा को दफन करके भी कहा कि पाकिस्तान खपे इसलिके हम समझते हैं कि पाकिस्तान की क्या कीमत है उनका अगवागुने सदर आसफाली जर्दारिये जो पिंडाल में पहुंचनते कारकुनन पारा मानाय तो अधर भाग कयो गयो